आज मैं आपको बताऊंगा कि passport के लिए घर बैठे-बैठे ऑनलाइन कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। एक mobile application बनाया गया है जिसको Mpassport seva कहा जाता है और विशेष रूप से उन भारतीय लोगों के लिए बनाया गया है और डिज़ाइन किया गया है जहां पर आप passport से रिलेटेड सारे सर्विसेज जो है आप ले सकते हो। यहां पर आप जो है passport का जो है लोकेशन सेंटर देख सकते हो, passport के लिए अप्लाई कर सकते हो, passport का जो चार्जेज होता है वो पे कर सकते हो, कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह देख सकते हो, आपने जो passport के लिए अप्लाई किया है उसका अभी क्या स्थिति है उसका स्टेटस चेक कर सकते हो। तो बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। कहीं भी आपको लंबा लंबा लाइन लगाने की अब ज़रूरत नहीं है, कहीं ऑफिस में आपको जाने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका ये सारा काम जो है mobile application से ही हो जाएगा और इसका आप धड़ल्ले से यूज कर सकते हो। ऑफलाइन प्रोसेस में आपको जो है passport का जो है एक आवेदन फॉर्म होता था वो भरना पड़ता था, लेकिन ऑनलाइन प्रोसेस में ये बिल्कुल नहीं है। ये सारा कागज़ वागज का जो फॉर्म भरने से आपको छुटकारा मिल जाएगा और घर बैठे बैठे आप अपना passport भी यहाँ पर बनवा लोगे। स्क्रीन पर आप देख सकते हो यही जो है एप्लीकेशन है Mpassport seva, यही आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना पड़ेगा, आपके काम को बहुत ज़्यादा आसान बना देगा। ये जो mobile application है ये एंड्रॉयड के लिए भी है और जो आईओएस यूजर हैं उनके लिए भी है। दोनों लोग इनको जो है आप डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले आप इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद जो है आपको यहाँ पर ओपन करना है। वहाँ पर आपको न्यू यूजर रजिस्टर जो है ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर में आपको क्लिक करना है। उसके बाद ड्रॉप डाउन मेनू में आपको passport ऑफिस का वहाँ पर आपको चूज करने का ऑप्शन मिलेगा, उसको आपको चूज करने का कर लेना है फटाक से ना। उसके बाद जो है आपको नाम, date of birth, email ID जो है आपको वो सारा इन्फॉर्मेशन वहाँ पर डालने के लिए कहा जाएगा, वो सब डिटेल्स आपको वहाँ डालना है। इसके बाद आपको अपना एक यूनिक लॉगिन आईडी वहाँ पर क्रिएट करना है, ठीक है ना, जिसका आपको हमेशा लॉगिन करने के लिए काम आएगा। तो बिल्कुल यूनिक आप वहाँ पर बना लीजिए। अपना पासवर्ड बिल्कुल सही सही वहाँ पर जो है ना बनाइए, जो कि एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए। कैप्चा कोड वहां पर एंटर करना है आपको। उसके बाद सबमिट का बटन होगा, सबमिट बटन पर वहां पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट करोगे आप तो आपका जो ईमेल एड्रेस आपने प्रोवाइड किया है उस पर एक वेरिफिकेशन जो है लिंक जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आपको वेरीफाई करना है। बहुत ज़रूरी है ये आपका जो प्रोसेस, ये करना ज़रूरी है। इतना करिए। उसके बाद जो एप्लीकेशन है Mpassport seva का, उसको आपको बंद करना है और फिर से दोबारा उसको एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद जो है जब एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा तो वहाँ पर एग्जिस्टिंग यूजर का एक बटन मिलेगा, उसको क्लिक करना है और अपना लॉगिन आईडी और अपना पासवर्ड जो आपने बनाया था वो आपको इंटर करना है, फिर कैप्चा कोड डालना है और फिर वहाँ पर सबमिट करना है। वहाँ पर लॉगिन हो जाओगे। लॉगिन करने के बाद अंदर में ऑप्शन मिलेगा आपको ऑनलाइन।
passport, ठीक है ना, वो आपको ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। वहाँ पर फिर आपको फॉर्म को अच्छे तरह से फिलअप करना होगा और जो जो वहाँ पर प्रोसेस बताया गया उसको फॉलो करना होगा। फिर उसके बाद passport का जो आपका शुल्क है, जो भी चार्जेज है, वो आपको भुगतान करने के लिए कहा जाएगा एप्लीकेशन पर, वो आपको वहाँ पर भुगतान करना होगा। इसके बाद जो लास्ट आपका प्रोसेस है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो है passport केंद्र पर जाना होगा कम से कम एक बार, और आप उसके लिए अपॉइंटमेंट जो है ना आपको फिक्स करना है वहाँ पर। यही जो है आपका आखिरी चरण होगा और इजीली जो है आप अपना पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लोगे। इसके बाद जो आपने एप्लीकेशन passport का दिया है उसको आप एप्लीकेशन के माध्यम से ट्रैक कर सकते हो कि क्या उसका स्थिति है। वहाँ पर स्टेटस ट्रैकर का ऑप्शन है, उस पर जाइए और वहाँ पर जो है ना एप्लीकेशन स्टेटस उसके अंदर मिलेगा, उसको आपको वहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है ना अपना फाइल नंबर और आपका डेट ऑफ बर्थ जो है वहाँ पर डालना होगा और वहाँ पर ट्रैक पर क्लिक कीजिए, वो आपका पूरा जो है ना वहाँ पर जो अप्लाई किया है उसका स्थिति वहाँ पर आपको बता देगा। बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, इसके माध्यम से बहुत सारी जानकारी आप ले सकते हो। कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। कोई भी passport केंद्र का बारे में जो है आप जान सकते हो, कोई कौन कौन सा केंद्र कहाँ पर है, किस एड्रेस पर है, वो आप आसानी से वहाँ पर जान सकते हो। इसके अंदर जो है एक आपका शुल्क कैलकुलेटर ऑप्शन भी मौजूद है, उसके माध्यम से आप जो भी फीस लगने वाला है, जो भी सर्विस चार्जेज है, ठीक है ना, कौन माध्यम से पेमेंट आप करना है, वो सारा जानकारी आपको वहाँ पर मिल जाता है। केवल आपको स्टेटस चेक करने के लिए जो आपका फाइल नंबर चाहिए और आपका डेट ऑफ बर्थ चाहिए, और आप देख सकते हो कि आपका जो अप्लाई आपने किया उसका स्टेटस अभी क्या है। अगर passport आपके घर के एड्रेस पर भेज दिया गया है, डिलीवर कर दिया गया है, तो उसको भी आप वहां पर एप्लीकेशन में ही ट्रैक कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। धन्यवाद।